हेलो दोस्तों, हैप्पी न्यू ईयर। स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। और आज का जो व्लॉग मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये है 25 से 26 तारीख वाली। जानती हूँ बहुत लेट पोस्ट किया है एंड I hope आप समझ सकते हो। ट्रैवल में बहुत टायर्ड हो गई थी, थकान हो गई थी, इसकी वजह से मैंने शेयर नहीं किया है। तो ये 25 दिसंबर की शाम को हम गए थे घूमने के लिए। वहाँ से घूम के आने के बाद हम बहुत थक गए थे। एंड ये है 26 का वीडियो, जिस दिन हम ट्रैवल के लिए निकलने वाले थे। और मैं पहुँच गई हूँ West Bengal दुर्गापुर, जहाँ मेरे मम्मी पापा रहते हैं। उनसे दो साल के बाद मिल रही हूँ और हमारे बच्चों की एक्साइटमेंट ही अलग है। मैं बहुत खुश हूँ कि इतने वक्त के बाद मैं मम्मी पापा को देखने वाली हूँ और यहाँ मेरे बच्चे भी बहुत ही खुश हैं। हम 26 को निकले थे वहाँ इवनिंग और यहाँ पहुँचते पहुँचते हमें 28 का आफ्टरनून हो गया। ट्रेन छः घंटे छः से सात घंटे लेट थी, इसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गए थे, थक गए थे। इसके लिए सीधा घर पहुँच के नहा धो के फ्रेश होने के बाद हमने खाना खा लिया था। इसके लिए वीडियो मैंने अच्छी तरीके से शूट नहीं किया। मेरे जाने तक मम्मी ने खिचड़ी बिठा दी थी, गर्मा गर्म यमी यमी खिचड़ी, जो मेरी बहुत ही फेवरेट है, वेजिटेबल वाली। तो यहाँ मैं थोड़ा थोड़ा करके ही दिखा रही हूँ, पूरा वीडियो बिल्कुल भी शेयर नहीं किया है मैंने। यहाँ मैंने दाल और राइस को अच्छी तरीके से बॉईल होने दिया है और यहाँ मम्मी ने वेजिटेबल कट करके रखा है। ये सरसों का तेल है जिसमें तड़का लगाना है। थोड़ी सी कलौंजी, सरसों, जीरा, सूखी लाल मिर्च और इनको अच्छे से सौटे होने दें। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे आप कद्दू, रेड पम्पकिन जो आती है वो, आलू, मटर है तो मटर, गाजर है तो गाजर। मम्मा के पास जो अवेलेबल था मम्मी ने उन्हीं को ऐड कर लिया है। इसे अच्छे से फ्राई किया है थोड़ी वक्त के लिए। फिर इसमें नमक, हल्दी, थोड़ी सी मसाले ऐड करने के बाद इसको अच्छे से फ्राई कर लिया है। और फ्राई हो जाने के बाद इसको ऐड कर दिया है जो दाल और राइस हमारी पकड़ी थी उसके अंदर। पक लेने के बाद इसमें टेस्ट के अनुसार नमक मम्मा ने चेक कर लिया है। नमक थोड़ा कम था तो मम्मी ने ऐड कर दिया है। थोड़ी सी हरी मिर्ची को मम्मी ने बिना फ्राई किए डायरेक्ट चीरा लगा के उसमें ऐड कर लिया है। और इसे तब तक उबलने देंगे जब तक कि ये अच्छी तरीके से दाल खिचड़ी की कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाती है। तो यहाँ खिचड़ी बनके तैयार हो गई है गर्मा गर्म। बहुत भूख लगी थी, हम भी बहुत थक गए थे, इसके लिए मैंने ज़्यादा इसमें कुछ भी शूट नहीं किया। जैसा वीडियो बना वैसा ही शेयर कर रही हूँ। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिए। आगे भी बहुत सारी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो मेरी वीडियो के साथ बने रहिए। यह मम्मी ने आम का अचार बनाया था, इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी आप सभी के साथ बहुत ही शेयर की हुई है, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो यमी यमी आम का अचार। ये है बेगुन भाजा, सिंपल सा हल्दी, नमक और थोड़ी सी मिर्ची का पाउडर लगा के मम्मी ने बैगन को फ्राई किया हुआ है सरसों के तेल में, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और ये है टर्निप आलू की सब्जी, जो मेरी बहुत ही फेवरेट है।
साथ में यहाँ मम्मी ने बनाया है फ्रेंच बीन्स और आलू फ्राई, जो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मम्मी ने सारी जितनी भी चीज़ें बनाई थी ना, पूरी रेसिपीज़ ही सिंपल बनाई थी, ताकि किसी को भी किसी तरह की शिकायत ना हो, क्योंकि थकान के बाद खाना खाने को बिल्कुल मन नहीं करता है, आप सब समझ सकते हो। और सिंपल खाना हो तो उतना अच्छा लगता है। तो खाना खा के हम सब सो गए थे। सो के उठने के बाद मैंने देखा कि मम्मा chowmin की प्रिपरेशन कर रही थी। तो मम्मी ने बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ यम्मी सी chowmin बनाई हम सभी के लिए। आप चाहो तो इसमें वेजिटेबल ऐड कर सकते हो। अगर आप chowmin की रेसिपी देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वीडियो को चेक ज़रूर कीजिए। बहुत ही मज़ेदार नाश्ता है ये, बहुत ही जल्दी प्रिपेयर हो जाता है और बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। तो मैंने अपने बच्चों को chowmin सॉस के साथ दिया है, आप चाहे तो इसे प्लेन भी खा सकते हो। जिस दिन मैं ट्रैवल के लिए निकल रही थी ट्वेंटी सिक्स को, उसी दिन मैंने अपने ट्रेन के नाश्ते के लिए कुछ निमकीज तैयार की थी, जिसको नमक पारे भी कहते हैं। उसकी रेसिपी अगर आप देखना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड करूँगी, ज़रूर देखो। बहुत ही खस्ता बनते हैं और बहुत ही यम्मी लगती है और बहुत ही कुरकुरे जैसी लगती है। और ये लगभग आप एक से डेढ़ महीने तक स्टोर करके रह सकते हो। इसमें मैंने मैदा आटा दोनों मिक्स किया है, आप चाहे तो सिर्फ मैदा से भी बना सकते हो। तो हमने जिस दिन बनाया था उसका भी छोटा सा वीडियो है, मैं वो भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ। यहाँ नमक पारे बनाते वक्त मेरे बच्चों ने मेरी बहुत मदद की है, इसलिए बहुत जल्दी जल्दी मैंने इसे तैयार कर दिया था और उसके बाद इसे स्टोर करके मैंने रख लिया है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। ये रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की हुई है, तो इसका वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। कोई भी वीडियो आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कीजिए। डिस्क्रिप्शन में बहुत तरीके के वीडियो आपके साथ मैं लिंक शेयर करती हूँ, उनको खोल के आप ज़रूर वीडियो चेक कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो डेफिनेटली लाइक कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए take care, bye bye and once again happy new year.